Hello everyone, आज की रीडिंग है गाइस कि आपके द्वारा आपको कौन से सौभाग्य की प्राप्ति हो रही है, यानी आपके ज्ञान के द्वारा, आपकी जानकारी के द्वारा, आपके मेहनत के द्वारा कौन से कौन से सौभाग्य की प्राप्ति आपके लाइफ में हो रही है गाइस। रीडिंग इसी पर आधारित है कि आपको कौन सा सौभाग्य प्राप्त होने वाला है। यहाँ पर देखते हैं रीडिंग में क्या निकल कर आता है guys. Six of swords, four of cups, nine of rods, the temperance, four of pentacles. यहाँ पे आपकी ऊर्जा ये निकल कर आ रही है गाइस कि आप बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग पर्सन हैं, आप बहुत ही ज़्यादा परिश्रमी पुरुष हैं या महिला हैं, आप बहुत ज़्यादा वर्क कर रहे हैं अपने कार्यों को सक्सेस बनाने के लिए, सफल बनाने के लिए, जिसके कारण आप अपने ज्ञान से आगे बढ़ रहे हैं, आप अपने दिमाग से हर एक कार्य को करने की कोशिश कर रहे हैं और आप प्रेजेंट की बातें सोच रहे हैं, वर्तमान में आप जीते हैं, वर्तमान की बातों को लेकर आप आगे चलते हैं। इसके लिए आपका सौभाग्य भी आपका साथ देता है गाइस, क्योंकि यहाँ पे ये बताया गया है कि आपका जो कर्म है इतना हार्ड वर्किंग है, इतना आप मेहनत करते हैं अपने किसी भी चीज़ में आप इतना एफर्ट डालते हैं कार्यों को करने के लिए कि आपको आपकी मंजिल ज़रूर मिलती है। और ये हार्ड वर्क आप के द्वारा दिखता है गाइस कि आप इतना मेहनत करते हैं और साथ ही साथ आप ना पास्ट में जीते हैं ना फ्यूचर में जीते हैं, बल्कि आप अपने प्रेजेंट को लेकर बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव रहते हैं। उसको कार्य करने के लिए बहुत ज़्यादा आप अपने कार्यों के लिए तीव्रता लेकर आते हैं, एक्शन लेकर आते हैं और उसके बाद अपने मंजिल तक पहुंचते हैं गाइस। यहाँ पर डिवाइन के तरफ आपको बहुत ढेर सारी अपॉर्चुनिटी मिलती है। आप उनको देख नहीं पा रहे हैं कि ईश्वर गॉड आपको क्या दे रहा है। सिर्फ आप थोड़ी सी अपने चिंताओं में, तकलीफ़ों में डूबे हुए हैं, क्योंकि आप वर्क तो कर रहे हैं, हार्ड वर्क कर रहे हैं, लेकिन उसका अति उत्तम फल नहीं मिल पा रहा है और जिसके कारण आप बहुत ज़्यादा निराश हो गए हैं, ज़्यादा दुखी हो गए हैं। लेकिन यहाँ पे ईश्वर गॉड एंजल बोल रही हैं कि तुम निराश मत रहो, तुम दुखी मत रहो, तुम थॉट फॉलो करो, थॉट को अपना जो है उसको और भी अधिक विस्तृत करने की कोशिश करो, अपने विचारों को और भी संकीर्ण मत करो, दुखी मत रहो, बल्कि अपने थॉट फॉलो करो। उस करोगे तुम तो आपको बहुत बहुत ज़्यादा काम में सक्सेस और सफलता मिलेगी गाइज।
और यहाँ पे ये भी है कि आपके लाइफ में बहुत ज़्यादा आप यहाँ पे अग्रेसिव पर्सन है। अगर आपके लाइफ में कुछ अच्छा नहीं होता है या कुछ ख़राब हो जाता है तो आपको गुस्सा बहुत तेज़ी से आ जाता है। तो यहाँ पे आपको अपने गुस्से पर कंट्रोल करने के लिए कहा जा रहा है कि थोड़ा सा अपने क्रोध पर थोड़ा नियंत्रण रखें, पॉजिटिव बने और you know the answer, answer आपके अंदर ही है, प्रश्नों का उत्तर आपके इनर में ही है, उसको ढूंढने की कोशिश करेंगे। एंजल का, गॉड का, ईश्वर का साथ आपके पास हमेशा बना हुआ है। सिर्फ ये है कि बिलीव इन मैजिक, यानी मैजिक पर, चमत्कार पर विश्वास रखें, ईश्वर पर विश्वास रखें, खुद पर विश्वास रखें। ये सौभाग्य आपको मिल रहा है कि ईश्वर स्वयं बोल रहे हैं कि खुद पर ट्रस्ट रखो, विश्वास रखोगे तो तुम्हारा हर काम बनता हुआ चला जाएगा और तुमको बहुत ही ब्लेस्ड पर्सन है आप गाइस। यहाँ पर अगर आप अपने पर खुद पर विश्वास करते हैं और जिस भी ईश्वर को मानते हैं उस पर बिलीव करते हैं तो आपका हर एक काम जो है सफलता और सक्सेस की तरफ जाएगा। आपके पास बहुत ढेर सारा अबंडेंस आने वाला है गाइस, बहुत ज़्यादा आपके पास आपकी आर्थिक स्थिति में बहुत ही पूर्ण रूप से चेंज आने वाला है। यानी जो आप पैसे के लिए, जो कार्य के लिए, जो मंजिल के लिए आप तरस रहे थे, वो लाइफ में आपके सौभाग्य की तरह, मिरेकल की तरह आपके लाइफ में आने वाला है। और आपके लाइफ में बहुत ढेर सारा अबंडेंस, पैसा, पेंटिकल्स आने वाला है गाइस। ये सब आपको आपके हार्ड वर्क के द्वारा मिल रहा है, सौभाग्य में आपके लिखा है, लेकिन ये सब जो मिल रहा है आपके अपने अच्छे कर्मों के है गाइस। आप थोड़े चिंतित हैं, दुखी हैं, मेहनत कर रहे हैं, फल आपको उतना नहीं मिल रहा है, लेकिन आने वाले समय में मिलेगा। बस मैजिक पर विश्वास रखिए, मिरेकल पे विश्वास रखिए, अपने पर विश्वास रखिए और खुद थोड़ा सा रिलाइज ऑन योर सेल्फ, अपने आप को खुद पर भरोसा रखें, यानी खुद पर विश्वास रखेंगे तो आपकी लाइफ जो है गाइस बहुत बहुत आगे जाने वाली है, सक्सेस रहने वाली है। और साथ ही साथ आपके लिए अंदर जो है पॉजिटिव फेथ लाना पड़ेगा, यानी सकारात्मक सोच लाना पड़ेगा, सकारात्मक थॉट लाना पड़ेगा, तब जाके आपको आपके मेहनत का फल मिलेगा गाइस यहाँ पर। और बहुत ही प्यारा, बहुत ही सक्सेस वाला मीठा फल मिलेगा आपको। डिवाइन की तरफ से आपको सब कुछ दिया जा रहा है, लेकिन आप थोड़ा सा अभी अपने चिंताओं में डूबे हैं, उसको ग्रेप करने की कोशिश करें। यहाँ पे दो दो डिवाइन के कार्ड आ गए गाइस, तो डिवाइन के तरफ से आपको भरपूर सहायता मिल रहा है, उसका सदुपयोग करने की कोशिश करें। बॉटम ऑफ द डेक में क्वीन ऑफ कप्स आया है, तो आप भावनाओं में यहाँ पे बोला जा रहा है न बहें, बल्कि स्ट्रांग बने, अपने रिस्पॉन्सिबिलिटियों को निभाएं। हार्ड वर्क तो आप कर ही रहे हैं, सक्सेस सफलता ज़रूर से ज़रूर मिलेगी, क्योंकि आपके लाइफ में पूर्ण रूप से चेंज आ रहा है, परिवर्तन आ रहा है, उसको आप महसूस करिए, क्योंकि आपके अंदर वो कैपेबिलिटी है, वो शक्तियाँ हैं जिससे आप अपने सौभाग्य को, भाग्य को प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि आपके पास विजडम है, ज्ञान है, हार्ड वर्क है, जिससे कि आप अपने भाग्य तक ज़रूर से ज़रूर पहुँचेंगे गाइस यहाँ पर। और सबसे बड़ी बात ये है गाइस कि आप अपने लिव इन द प्रेजेंट, आप प्रेजेंट को अच्छा करने की कोशिश कर रहे हैं तो आपका फ्यूचर जो है हमेशा ही अच्छा रहेगा गाइस। और हार्ड वर्किंग लोगों का भाग्य और ईश्वर ज़रूर से ज़रूर साथ देता है गाइस। देखते हैं और क्या आपके लिए गाइडेंस आता है। मॉरलिटी, यानी आपकी जितनी भी यहाँ पर अच्छी बातें हैं, अच्छे कर्म करने की बात कही जा रही है, आप कर ही रहे हैं, लेकिन और भी थोड़ा मॉरलिटी की ओर तरफ जाएंगे, सामाजिकता की तरफ जाएंगे तो आपको बहुत बहुत ज़्यादा मान सम्मान नेम फेम मिलेगा गाइस। यहाँ पर थंडर बोल्ट, यानी मैंने बोला ही था कि आपके लाइफ में बहुत ही ज़्यादा परिवर्तन आ रहा है, चेंज आ रहा है, उस चेंज को स्वीकार करने की कोशिश करेंगे तो आपकी तरफ पॉजिटिव चीज़ें, सौभाग्य अपने आप दौड़ कर आएगा गाइस। यहाँ पे पॉजिटिव चीज़ें आपकी तरफ बहुत तेज़ी से आ रही हैं। सेलिब्रेशन, आपके लाइफ में समारोह आ रहा है, सेलिब्रेशन आ रहा है, खुशियाँ आ रहा है, जॉय आ रहा है, यानी आपके सौभाग्य में वो सब कुछ लिखा है गाइस जो आप चाह रहे हैं और जिसके लिए आप बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क भी कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, वो ज़रूर से ज़रूर आ रहा है गाइस। तो आप खुश हो जाइए कि आपकी लाइफ में आपके ही द्वारा, आपके मेहनत के द्वारा, परिश्रम के द्वारा, हार्ड वर्क के द्वारा आपके लाइफ में वो सारी चीज़ें आ रही हैं जो आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं गाइस। यही रीडिंग थी गाइस।